कोरोना वायरस के चलते देश भर में लॉकडाउन की वजह से स्कूल, कॉलेज, कोचिंग और सभी शैक्षणिक संस्थाएं पूर्ण रूप से बंद थी। बोर्ड की परीक्षाएं भी बीच में ही रोक दी गईं और हाल ही में दसवीं बोर्ड का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। स्कूल बंद होने के चलते बच्चों की पढ़ाई में काफ़ी नुकसान होता देखा जा रहा है। कुछ स्कूल ऑनलाइन क्लासेस चला रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ बच्चे ठीक से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, जिसके चलते सीबीएसई ने एक उपाय निकाला और बच्चों को ढेर सारे सिलेबस से छूट देते हुए अब सिलेबस का 30 प्रतिशत हिस्सा कम पढ़ने को कहा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सीबीएसई ने अपना सिलेबस का 30 प्रतिशत हिस्सा घटा दिया है। मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने खुद ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी। अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा कि देश और दुनिया में पनपे हालात के मद्देनज़र सीबीएसई को पाठ्यक्रम को संशोधित करने और कक्षा नौवीं से बारहवीं के छात्रों के लिए कोर्स के दबाव को कम करने की सलाह दी गई थी। सीखने के महत्व को ध्यान में रखकर मुख्य कॉन्सेप्ट को बरकरार रखते हुए अब सिलेबस को 30 फीसदी तक कम करने का निर्णय लिया गया है। साथ ही मंत्री ने सिलेबस के लिए मांगे गए सुझावों पर आई हुई प्रतिक्रिया के लिए भी ट्वीट कर धन्यवाद दिया। उन्होंने लिखा कि सिलेबस में किए जाने वाले इस निर्णय की सहायता के लिए कुछ हफ्ते पहले मैंने शिक्षाविदों से हैशटैग सिलेबस फॉर स्टूडेंट 2020 पर सुझाव आमंत्रित किए। हमें डेढ़ हज़ार से अधिक सुझाव मिले। इस प्रतिक्रिया के लिए आप सभी का धन्यवाद। मंत्री के साथ ही सीबीएसई के आधिकारिक Twitter हैंडल से भी इस बात की जानकारी दी गई कि नवीं और बारहवीं के स्टूडेंट का सिलेबस 30 प्रतिशत घटा दिया गया है। अब सीबीएसई ने सिलेबस तो घटा दिया है, लेकिन ये देखने वाली बात होगी कि स्कूल इस बात पर कितना अमल करते हैं और बच्चों को क्या-क्या पढ़ाया जाता है। फिलहाल जब तक स्थिति सामान्य नहीं हो जाती, स्कूल नहीं खुल जाते, तब तक कुछ भी कह पाना मुश्किल है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.